नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आज आपके सामने 6 सितंबर 2023 India Current Affairs का सेशन लेकर प्रस्तुत हूँ। साथियों, आपको ही पता है कि इस सेशन में इंडिया के साथ अगर कोई वर्ल्ड करंट अफेयर्स से भी संबंधित पर्सन होता है वो भी इस सेशन में ऐड किया जाता है। साथियों, क्योंकि आर एस परी 2023 में जो करंट के मुद्दे होते हैं, साथ ही जो वर्ल्ड करंट अफेयर्स से संबंधित मुद्दे होते हैं उनसे प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए यह सेशन आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहेगा। जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन पर बात करेंगे, साथ ही उनसे जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जा सकते हैं उन पर भी चर्चा करेंगे। मेरा प्रयास रहेगा कि आपको कम समय में बेहतरीन क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊं। मेरे द्वारा किया जा रहा है यह प्रयास अगर साथियों आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करते हैं साथियों 6 सितंबर 2023 India Current Affairs के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में डुरंड कप 2023 किसने जीता? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा जिसमें India Current Affairs पूछा जाता है वहां पर यह प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। आपसे पूछा है कि हाल ही में डुरंड कप 2023 किसने जीता, तो डुरंड कप का संबंध किससे है पहले तो ये अपने को पता होना चाहिए। फुटबॉल से इसका संबंध है। डुरंड कप व संतोष ट्रॉफी दोनों का संबंध है जो साथियों फुटबॉल से है, ये आपको पता होना चाहिए। डुरंड कप का संबंध किससे हो गया? फुटबॉल से हो गया। इसके साथ जो संतोष ट्रॉफी भी होती है उसका भी संबंध है जो साथियों फुटबॉल से होता है। अब आपसे पूछा है कि 2023 का कप है जो किसने जीता? मोहन बागान ने जीता है। इंपॉर्टेंट है साथियों, स्टार लगा लेना। मोहन बागान ने जीता है, किसको हराकर जीता है? ईस्ट बंगाल को। ये भी आपको पता होना चाहिए। कितने के अंतर से हराया? एक शून्य के अंतर से है जो ईस्ट बंगाल को हराया है। तेईस साल के लंबे अंतराल के बाद है जो मोहन बागान ने यह कप जीता है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि तेईस साल के लंबे अंतराल के बाद मोहन बागान ने यह कप जीता है। चौबीस टीमों ने इस टूर्नामेंट में भाग लिया। इसका आयोजन है जो साथियों तीन अगस्त से लेकर तीन सितंबर 2023 तक किया गया। यह इसका एक सौ बत्तीसवां संस्करण था। ये भी इंपॉर्टेंट होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है साथियों कि यह कौन सा संस्करण था, तो एक सौ बत्तीसवां संस्करण था साथियों। इसके अलावा फाइनल मुकाबला है जो कहाँ खेला गया ये भी पूछा जा सकता है, तो कोलकाता के साल्ट लेक स्टेडियम में है जो फाइनल मुकाबला खेला गया साथियों। इसके अलावा इसमें जो इंपॉर्टेंट है गोल्डन बूट सर्वोच्च स्कोरर रहे डेविड लालम हानसांग, छह गोल इन्होंने किए। मोहम्मद स्पोर्टिंग टीम से इनका संबंध था और golden ball player of the tournament दिया गया नंद कुमार शेखर को। इमामी ईस्ट बंगाल के ये खिलाड़ी थे। इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, तिरालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, क्यों इंपॉर्टेंट है उस पर भी अपने बात करेंगे। आपसे पूछा है कि तिरालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ, तो जकार्ता में शुरू हो चुका है। इसका आयोजन है जो पांच से सात सितंबर तक किया जाएगा। कब से कब? पांच से सात सितंबर तक है। कहाँ? जकार्ता। जकार्ता कहाँ है? इंडोनेशिया में। ये भी आपको पता होना चाहिए, जकार्ता कहाँ है? इंडोनेशिया में है। अब इस शिखर सम्मेलन का आयोजन है जो आसियान देश क्यों कर रहे हैं कि हाल ही में आपको ही पता है कि चीन ने एक नक्शा जारी किया था, उसमें जो उसने अपने भारत का भी जो हिस्सा है अरुणाचल प्रदेश, उसमें कुछ हिस्सा है जो अपने नक्शे में दिखा रखा है। इसी प्रकार जो चीन है उसने आसियान देशों के भी कुछ हिस्सा है, देशों का कुछ हिस्सा है जो अपने नक्शे में दिखा रखा है, जिसके चलते यह सम्मेलन का इसका आयोजन किया जा रहा है। यानी इसके लिए आसियान देश है, इन्होंने आपत्ति जताई है। अब आसियान की स्थापना कब की गई? आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को आसियान संगठन की स्थापना की गई। इसका जो सचिवालय है वो जकार्ता में है। इसमें दस सदस्य हैं, वह दो गैर सदस्य भी इसमें शामिल हैं साथियों, ये भी आपको पता होना चाहिए। चीन की साथियों यही नीति रही है कि जितना अतिक्रमण किसी दूसरे देश पर किया जा सके उतना वह करता है। आगे है, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने महात्मा गांधी की बारह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया? ये पूछा गया है कि हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने महात्मा गांधी की बारह फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया? तो नई दिल्ली में किया। नई दिल्ली में कहाँ? राजघाट के पास है, उसमें किया। इसके अलावा राजघाट के पास गांधी बाड़ी का अनावरण भी किया। इसके साथ साथियों जो गांधी बाड़ी है उसका भी अनावरण किया, उसमें महात्मा गांधी जी की छोटी छोटी प्रतिमाएं हैं। ये जो बारह फीट की है उसका कहाँ किया? नई दिल्ली में किया, राजघाट के पास है। इसके अलावा इसमें महात्मा गांधी जी की एक छोटी गांधी बाड़ी है, उसमें महात्मा गांधी जी की छोटी छोटी प्रतिमा भी है, उसका भी अनावरण किया साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने विस्तारा एयरलाइंस का विलय है जो किस कंपनी में करने की अनुमति दी है? पूछा जा सकता है। आपसे पूछा है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने विस्तारा एयरलाइंस का विलय किस कंपनी में करने की अनुमति दी है? तो एयर इंडिया में करने की अनुमति दी है। टाटा एस I A R Bharat में विस्तारा के नाम से सेवा, विमान सेवा का संचालन करती है। यानी जो Tata S I R air company है जो भारत में क्या है, विस्तारा नाम की विमानन सेवा का संचालन करती है। इसका गठन है जो साथियों नवंबर दो हज़ार तेरह में किया गया, ये भी अपने को पता होना चाहिए। कब किया गया? इसका गठन है जो नवंबर दो हज़ार तेरह में किया गया। अगले क्वेश्चन पर बढ़ेंगे।
पांच नंबर क्वेश्चन पर बात करें हैं साथियों, हाल ही में कौन सा देश अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता के लिए जनमत संग्रह का आयोजन करवा रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है कि हाल ही में कौन सा देश अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता के लिए जनमत संग्रह आयोजन करवा रहा है? कौन सा देश करवा रहा है? आंसर होना चाहिए ऑस्ट्रेलिया है जो जनमत संग्रह करवा रहा है। इसकी घोषणा है जो प्रधानमंत्री एंथनी अल्बानीज ने की है कि ये 14 अक्टूबर को होगा। कब होगा? 14 अक्टूबर को होगा। इसकी तारीख की घोषणा कर दी है। ऑस्ट्रेलिया में 1999 के बाद साथियों कोई जनमत संग्रह जो नहीं हुआ है। तारीख की घोषणा कर दी है, 14 अक्टूबर को होगा। किसने की है? ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी अल्बानीज ने इसकी घोषणा की है साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। 4 सितंबर से नौसेना कमांडरों का सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि 4 सितंबर से नौसेना कमांडरों का सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो नई दिल्ली में शुरू हुआ। ये दूसरा संस्करण है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसमें क्या है कि नौसेना आगे की क्या प्रक्रिया रहेगी, सेना को किस प्रकार और बेहतर किया जाए, उस पर है जो निर्णय लिए जाएंगे। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। आपसे पूछा गया है हाल ही में इटालियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 है जो किसने जीता है? तो आपका आंसर होना चाहिए मैक्स वेस्टैपन ने जीता है। कौन सा? इटालियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 है जो किसने जीता है? मैक्स वेस्टैपन ने जीता है। यह इनकी लगातार है जो 10वीं जीत है, यानी मैक्स वे-, मैक्स वेस्टैपन है, इनकी लगातार ये 10वीं जीत है। ये रेडबुल फार्मूला जो रेस कार है उसके ड्राइवर हैं। साथ ही इनका संबंध है जो साथियों नीदरलैंड से है, ये भी अपने को पता होना चाहिए। इनका संबंध है जो नीदरलैंड से है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों, ओमिक्रॉन स्ट्रेन का अत्याधुनिक उत्परिवर्तित वेरिएंट कौन सा है जो कई देशों में पाया गया है? तो ये पिरियोला वेरिएंट होगा। इसका जो वेरिएंट है B two A two eight six. Omicron strain का अत्याधुनिक उत्परिवर्तित वेरिएंट कौन सा है जो कई देशों में पाया गया है? तो पिरियोला है इसका, और वेरिएंट कौन सा है? B two A two eight six है। इसके ये सबसे पहले साथियों चीन में मिला था और उसके बाद ये अनेक देशों में फैल चुका है। अमेरिका में भी इसकी पुष्टि हो चुकी है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में जी ट्वेंटी शेरपा की चौथी बैठक है जो कहाँ शुरू हुई है? तो नूह में हुई है। बैठक का आयोजन है जो 3 से 7 सितंबर तक किया जाएगा। हरियाणा के नूह में इस बैठक का आयोजन किया जाएगा 3 से 7 सितंबर 2023 तक। जी ट्वेंटी शेरपा की ये चौथी बैठक होगी साथियों। पहली उदयपुर में हुई थी, वो तो आपको पता है। अगले क्वेश्चन पर बात करें, भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान पुणे का अध्यक्ष है किसे बनाया गया? आर माधवन को बनाया गया है। किसका? भारतीय फ़िल्म एवं टेलीविज़न संस्थान पुणे का अध्यक्ष किसे बनाया गया? आर माधवन को बनाया गया साथियों। तो साथियों, जो 6 सितंबर 2023 थे India Current Affairs के, मैंने आपके साथ 10 महत्वपूर्ण प्रश्न शेयर किए और उन प्रश्नों से जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किए। मेरे द्वारा प्रयास किया गया कि कम समय में आपको बेहतरीन क्वेश्चन प्रोवाइड करवाऊं। मेरे द्वारा किया जा रहा है प्रयास अगर साथियों आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। इस सेशन के बारे में आप कोई कमेंट बॉक्स में सुझाव देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। धन्यवाद साथियों।